बांग्लादेश की सरकार रमजान का पवित्र माह शुरू होने से पूर्व भारत से पचास हजार टन चीनी तथा बीस हजार टन प्याज का आयात करेगी। दिलचस्प तथ्य यह है कि भारत से इन दोनों उत्पादों के व्यापारिक निर्यात पर प्रतिबंध लगा हुआ है। बांग्लादेश के वाणिज्य राज्य मंत्री ने कहा है कि इस संबंध में भारत के वाणिज्य मंत्री से बातचीत हुई है और उन्होंने बांग्लादेश को आगामी रमजान माह से पूर्व पचास हजार टन चीनी तथा बीस हजार टन प्याज के निर्यात पर सहमति व्यक्त कर दी है। बांग्लादेश में मुरीकाटा प्याज का भाव 20 टका उछलकर खुदरा बाजार में 105 टका प्रति किलो पर पहुंच गया है। उल्लेखनीय है कि चालू सप्ताह के आरंभ में वाणिज्य मंत्रालय ने नई दिल्ली स्थित बांग्लादेश के उच्चायोग के पास एक पत्र भेजा था, जिसमें पचास हजार टन चीनी एवं बीस हजार टन प्याज के आयात के संबंध में कहा गया था। करार के मुताबिक भारत से चीनी तथा प्याज की खेप रमजान का महीना शुरू होने से पूर्व बांग्लादेश पहुंच जाएगी। भारत से चीनी के निर्यात पर जून 2023 से ही प्रतिबंध लगा हुआ है, लेकिन सरकारी स्तर पर इसका निर्यात खुला हुआ है। बांग्लादेश में रमजान के महीने में विभिन्न खाद्य पदार्थों की मांग एवं खपत काफी बढ़ जाती है और कीमतों में भी भारी इजाफा हो जाता है। हालांकि बांग्लादेश के पास ब्राजील से चीनी मंगाने का विकल्प है और वहां से इसका थोड़ा बहुत आयात भी किया जा रहा है, लेकिन वह अपेक्षाकृत महंगा बैठ रहा है। जहां तक भारत का सवाल है तो यहां से बांग्लादेश को सड़क, रेल एवं जल मार्ग तीनों रास्तों से चीनी का निर्यात किया जा सकता है। बांग्लादेश को भारत से कई अन्य कृषि उत्पादों का भी बड़े पैमाने पर निर्यात होता रहा है, जिसमें गेहूं, चावल, मक्का, oil मील एवं मसाले आदि शामिल हैं। भारत में उत्पादन घटने की संभावना को देखते हुए सरकार ने इस बार मिलर्स एवं निर्यातकों को चीनी का निर्यात करने की अनुमति नहीं दी है, लेकिन वह अपने स्तर से चीनी का निर्यात कर सकती है। Bureau report, Market Times TV.